तो दोस्तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में उपन कर लेना है Amazon एप को उसके बाद में आपको यहाँ पर उपर की तरफ दिखाई दिंगे तीन डेश तो इन पर आपको किलिक करना है उसके बाद में आपको नीचे की तरफ यहाँ पर ओप्शन दिखाई देगा पर ओप्शन मिलेगा प्राइम का और इसके सामने एक ड्रफ डाउन मेनू का ओप्शन दिखाई देगा इस पर आपको किलिक करना है इस पर किलिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का पेज खुल देगा यहाँ पर आपका नाम दिखाई देगा और यहाँ पर आ है या कुन सी है वो भी जो है यहां पर शोग करेगा उसके बाद में यहां पर आपको नीचे की तरफ आना है और यहां पर आपको दिखाई देगा आपकी रिनेवल डेट किस डेट को आपका रिनेवल होने वाला है और यहां पर आपको ओप्षन दिखाई देगा reminder का कि आप renewal करने से पहले reminder और sms लेना चाहते हैं तो दोस्तो यहां से हम इसे own और off कर सकते हैं otherwise अगर इसे आप end करना चाहते हैं और prime membership को unsubscribe करना चाहते हैं और इसको बिलकुल खतम करना चाहते हैं है तो उसके लिए आपको यहां पर नीचे की तरफ आना है और यहां पर option दिखाए देगा and my trial दोस्तों यहां पर एंड my free trial नाउपर आपको क्लिक कर देना है इस पर किलिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा दोस्तों जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का पेज आपके सामने आएगा आपको यहां पर नीचे की तरह आना है और यहां आप देख सकते हैं Keep My Free Trial और End My Free Trial Now, Remind Me Later यहां पर तीन ओप्शन दिये गए हैं जिन में से आपको End My Free Trial Now का ओप्शन चुनना है क्योंकि हमें इस ट्राइल को, इस मेंबर्शिप को End करना है, Unsubscribe करना है, बिल्कुल Finish करना है, खतम करना है तो दोस्तों यहां पर मैं किलिक कर देता हूँ, End My Free Trial Now पर तो यहां पर मैंने क्लिक कर दिया है इस पर क्लिक करने के बाद में, आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा उसके बाद में, यहां पर नीचे की तरफ आना है, और यहां पर आपको Option दिखाई दिनगे तीन, जिन में आपको चूज करना है, Continue to Cancel वाला Option अगर आप कैंसल नहीं करना चाहते हैं, तो Keep My Membership वाले Option को चुने, अगर आप इसे बाद में करना चाहते हैं, तो Remind Me Later वाले Option को चुने, लेकिन हमें Currently अंसबस्क्राइब करना है, और हमारा Member से प्लान है, उसको खतम करना है, तो आपको Continue to Cancel वाले Option को चुनना है, और यहां पर Continue to Cancel पर क्लिक कर देना है, तो मैंने यहां पर क्लिक कर दिया है, इसके बाद में आपके सामने, Option आएगा, Cancel Immediately का, तो यहां पर आपको Cancel Immediately वाले Option पर क्लिक कर देना है, तो दोस्तों मैंने Cancel Immediately वाले Option पर क्लिक कर दिया है, तो यहां पर आपके सामने कुछ इस तरह का Message आएगा, We are sorry to see you go, तो यहां पर सर्वे के लिए कहाएगा, अगर आप सर्वे देना चाहते हैं, तो दे दीजि और यहां पर आपको दिखाए देगा, Your free trial has been cancelled, Your free trial has ended and Your card will not be charged, यानि आपका जो free trial था या membership थी वो cancel कर दिया गया है, और आपके जो card जो आपने add किया था, उससे कोई भी charge नहीं लिया जाएगा, और नीचे आपको option दिखाए देगा, You are currently not a prime member, तो दोस्तों यहां पर अब तो हमारा जो current plan था membership का वो cancel हो गया है, अगर आप इसे future में rejoin करना चाहते हैं, तो वहां से आपको plan खरीदना पड़ेगा, तो दोस्तों कैसी लेगी हमारी यह video, comment box में जुरूर बताईएगा, अगर आपको यह video पसंद आई, तो हमारी YouTube चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा, क्य हमारी बताई, युर रूलिएगा, क्या मत बताईद आपको लेगी हमारा आपको जुरूरूर मत देना करेको का वालिएगा, क्या मत दरूरूरूरूरूक Televaysa कर तो हमारा प díaना मत ओभ लो कि यह危़ा हमाराय चाहते हैं, वहां चाहते हैं, छो庆ल को दो कर आपको यहeed, थि